कि नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा करोना वाइरस के नए केसों ने सभी रिकोर्ड तोड़ दिये हैं एक दिन में दो लाख नए केस सामने आए हैं क्या करोना वाइरस से प्रभावी शहरों में अब लोक डाउन ही आखरी विकल्प बचा है भारत में करोना वाइरस के कहर ने अब तक के सभी रिकोर्डों को ध्वस्त कर दिया है देश में करोना का कहर कितना विकराल हो चुका है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि अब एक दिन में संक्रमन मिलने का आकड़ा दो लाख तक पहुच गया है भारत में बुद्वार को करोना वाइरस के एक दिन में करीब दो लाख नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं वहीं मोत के मामलों में भी लगातार वृ में बुद्वार रात तक संक्रमन के एक लाख निन्यानवे हजार पांसो उनसट नए मामले दर्श किये गई यह माहमारी की शुरुवात से लेकर अब तक एक दिन में मिलने वाले नए करोना संक्रमितों का सरवाधिक आकड़ा है पहली लहर में भी करोना का यह विक्राल र के कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक करोड़ चाली लाख सतर हजार तीन सो हो गई है करोना से पिडित लोगों के ठीक होने की दर और गीर कर 89.55 परतेशत रह गई है आकड़ों पर गोर किया जाए तो माहमारी से मरने वालों की कुल संख्या एक लाग तीहत्तर हजार 152 हो गई है उपचारा दिन लोगों की संख्या भी बढ़कर 13,65,704 हो गई है जो संक्रमन के कुल मामलों का 9.24 परतीशत है अब तक 1,24,26,146 करोना मरीज ठीक हो चुके हैं करोना मृत्युदर 1.24 परतीशत है देश में एक्टिव केसों की संख्या 14,65,887 है इसी भी सरकारे भी करोना पर काबू पाने के लिए कई तरह की पाबंदिया लगा रही है मगर जिस रफ्तार से करोना बढ़ रहा है ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या अब लोग जाउन ही आखरी विकल्प बचा है अगर बात दिल्ले की करे तो यहां भी करोना महामारी ने विक्राल रूप धारन कर लिया है और लोगों को डराना शुरू कर दिया है संक्रमन बेकाबू होने के बाद दिली में बुद्वार को पहली बार सभी रिकोर्ड तोड़ते हुए करोना के 17,000 से अधिक नई पोजिटिव केस आने से सरकार की टेंशन और बढ़ गई अब संक्रमिक मरीजों का कुल आकड़ा भी बढ़कर 7.63 लाग के पार हो चुका है इसके साथ ही अब पोजिटिविटी रेट भी 15.92 फिस्दी पर आ गया है करोना संक्रमन से बुद्वार को 100 से अधिक मरीजों की मोत भी हो गई स्वास्ते विभाग के और से बुद्वार को जारी हेल्थ बुलिटेन के अनुसार बीते 24 घंटे में जहां करोना के 17,282 नए मरीज मिले हैं वहीं 104 और मरीजों की मोत के बाद मिर्तकों का कुल आकड़ा बढ़कर 11,540 पर पहुँच गया है मंगलवार को 13,468 मरीजों में संक्रमन की पूष्टी हुई थी स्वास्ते विभाग ने कहा कि दिल्ली में अब तक संक्रमितों की कुल संख्या 7,67,438 हो गई है और 4,155 मरीज होम आइसोलेशन में है इसके साथ ही अब तक मरने वालों की संख्या 11,540 हो गई है उधर महारास्ट्र में बुद्वार को कुरोना वाइरस संक्रमन की 58,952 नए मामले सामने आए जबकि 278 और संक्रमितों की मोध हो जाने से कुल मरीजों संख्या बढ़कर 58,804 पहुच गई राजे स्वास्ते विभाग ने यह जानकारी दी है वहीं अगर अकेले मुंबई की बात करें तो यहां संक्रमन के 9931 नए मामले सामने आए हैं जबकि कुल मृतक संख्या वढ़कर 12,147 पहुच गई है देश में एक दिन में सामने आ रहे कोविड-19 संक्रमन के नए मामलों में से 80.8 परतीशत मामले 10 राज्यों से हैं केंद्रे स्वास्ते मंतराले के अनुसार महरास्ट्र, उत्रपरदेश, 36 गर्ड, दिल्ली, करनाटक, तमिलनाडू, मध्यपरदेश, गुजरात, राज्यस्तान और केरल में रोजाना मामले लगातार बढ़ रहे हैं राज्य राज्दाने दिल्ली, करोना वाइरस से प्रभाविश शहरों में सबसे उपर है तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुक करें